बलिवूड के महान एक्टर कादरखान ने कई फिल्मों में कारे किया है वह उनके बहुत से फेंस हैं लेकिन आझ कल अपनी बेकार तबियत के कारण वेह फिलमी संसार से बहुत ज्यादा धूर हैं बता दे कादरखान बहुत ज्यादा वक्त से बीमार चल रहे हैं पहले उन्हें चलने में दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था लेकिन अब उन्हें बोलने में भी कठनाई हो रही है कादर खान की तबियत के बारे में यह जानकारी उनकी बहुर शहिष्टा ने दी शहिष्टा ने यह भी बताया कि वे मुझे वह मेरे पती को ही समझ बाते हैं लेकिन वे सबको पहचानते हैं कौम से बातचीत में कादर खान की बहुर शहिष्टा ने उनकी तबियत की जानकारी दी है शहिष्टा ने यह भी बताया कि उनकी तबियत अच्छा है वा परेशान होने वाली कोई बात नहीं है उन्होंने यह भी बोला कि उनके बच्चे साइमा वा हामजा कादर खान को बेबी की तरह ही ट्रीट करते हैं वा उनका ध्यान रखते हैं बता दे कुछ वक पहले कादर खान के बेटे सर्फराज ने बताया था कि उन्हें चलने में दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है सर्फराज ने बोला था हमेरे पिता को चलने में कठनाई हो रही है हमें उन्हें दोनों तरफ से सपोर्ट देना पड़ता है वह कुछ कदम चलने के बाद वे हिप बैठने के लिए कहने लगते हैं उन्हें भय लगता है कि वह गिर जाएंगे इसके अतरिक्त सर्फराज ने कुछ वर्ष पहले हुई कादर खान की घूटने की सरजरी के बारे में बताया कि उनकी सरजरी गलत नहीं हुई थी बलकि मेरे पिता ने सरजरी के बाद उठने से इंकार कर दिया हमें बताया गया था कि उन्हें अगले दिन से चलने की प्रयास करनी है लेकिन उन्होंने प्रयास नहीं की हाला कि वे बिल्कुल अच्छा हैं उनकी तबियत को लेकर परिशान होने वाली कोई बात नहीं है वे खुश हैं वे मेरी पत्नी बच्चों के साथ आराम दायक जिन्दगी जी रहे हैं